Hello everyone, today we start our chapter 9 of History Culture of Punjab, which is political condition on the eve of Alexander invasion. कि अलेक्जेंडर के टाइम, सिकंदर के समय पंजाब की POLITICAL CONDITION कैसी थी, राजनीतिक स्थिति कैसी थी। ये सारे इंट्रोडक्शन कंटेन है। देखो जो मेन हमारे यहाँ से स्टार्ट, देखो some time in the middle of the six century BC में पर्शिया रूल कौन कर रहा था? साइरस जो रूल कर रहा था। साइरस और Kurush who was a great and resourceful ruler थे। इन्होंने ऑक्यूपाई कर रखा था north western region of India का। Cyrus appear to have subjugated tribes of Kamboj and Gandhara थे इसके अंदर। इट इज बिलीव्ड दैट ये जो टेरिटरीज थी वह कॉन्कर जीती थी पर्शियन ने इन और अबाउट 513 से 510 बीसी के करीब जीती थी, इन्होंने कॉन्कर करी थी। साइरस को किसने सक्सीड करा था? कैम्बिसिस ने। कैम्बिसिस को सक्सीड करता डायरस वन, जो ऑक्यूपाई करता है portion of Punjab which comprise the whole of Indus valley comprise करता है ये, and probably extended as far as the Salt Range in the Jhelum district में। जो पंजाब के डोमिनियंस थे ऑफ डायरसस के form the richest and the most populous province थे ऑफ द पर्शियन एम्पायर के, वो होंगे पंजाब ही इतना प्रॉस्परस है। जो हिस्टोरिकल वर्क्स है ग्रीक हिस्टोरियंस का, Herodotus, he state the India was counted as the twentieth satrapy और province of the empire of Darius, to which it contributed third to his revenue में जाता था। कौन था वो ग्रीक हिस्टोरियन? हेरोडोटस। ये क्वेश्चन आ, ठीक है। अब उसके बाद देखो हम अलेक्जेंडर के टाइम बताते हैं ना कि कैसी पंजाब की क्या, देखिए यहाँ लिखते हैं अलेक्जेंडर कौन था? Who was the son of Philip का बेटा था, the king of Macedonia, a state in the eastern part of the Greece की एक स्टेट थी ईस्टर्न पार्ट की। ही वाज बॉर्न हुआ था 356 बीसी में। क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, ये जो ये वाला पैराग्राफ है ना, यहाँ से ये टू लाइंस वेरी इंपॉर्टेंट है। अलेक्जेंडर किसका सन था? फिलिप का था, जो किंग था मैकेडोनिया का, ईस्टर्न पार्ट ऑफ ग्रीस में बॉर्न हुआ 356 बीसी में। After the death of the father in 336 BC में उसके फादर की डेथ हो जाती है। ही ascended the throne of Macedonia का राजा वो बन जाता है। जब वो 20 साल का था, इस जब उसके इत-, कितनी उम्र का था, वो सिर्फ 20 साल का था जब वो राजा बनता है। He was young man of undaunting courage and high ambitions का, हाई एम्बिशियस मैन था वो, आशावादी था, जीत, जी, जज्बा था जीतने का। ही वांटेड वर्ल्ड को, वो, वो पूरे संसार को जीतना चाहता था सिकंदर। उसका टीचर कौन था? एरिस्टोटल था, जो ग्रीक स्कॉलर एंड फिलोसफर है। वो कहते हैं एरिस्टोटल उसका टीचर था। किसका टीचर था? अलेक्जेंडर का, अरस्तु का, अलेक्जेंडर का टीचर।
सिकंदर का टीचर कौन था? Aristotle. He consolidated his power in Greece, conquered Asia Minor. जिसने ये देखो इतनी सारी चीज़ें इसने जीत ली है। He consolidated his power in Greece में, conquered Asia Minor, Syria, Egypt, Babylonian, Persia. He cross river Indus को क्रॉस कर लेता है थ्री ट्वेंटी सिक्स बीसी में, देखो, and march up to the river of Beas. ये क्वेश्चन हमेशा आता ही आता है कि कौन सी नदी ने सिकंदर की यात्रा को रोक दिया था? वो ब्यास नदी थी, क्योंकि उसमें उस समय बाढ़ आ रखी थी, फ्लड आ रखी थी, तो उसके सैनिक थे वो क्रॉस नहीं कर पाए और एम्यूटेटेड थे, आधे हाथ पर उनके कट के वॉर में हो गए, तो वो भी नहीं जा पा रहे थे, तो वो वहीं से मुड़ गया था पीछे। ब्यास नदी थी जिसने सिकंदर को रोका था। Question very important. On his return journey he died, Babylon में डाइड हो जाता है सिकंदर 323 बीसी में, ड्यू टू हाई फीवर हो जाता है, इसलिए वो मर जाता है। At the time of Alexander invasion के समय Punjab and north western were divided number of petty, छोटी छोटी स्टेटें थी, मोनार्की थी जिसमें एज वेल ट्राइबल रिपब्लिक से, जहाँ रिपब्लिक सिस्टम था, ठीक है, इलेक्शन से हम अपना चीफ सेलेक्ट करते थे, रिपब्लिक सिस्टम वो होता है। मोनार्की है कि राजा का बेटा राजा है जो चलती है। Which were always engage in mutual warfare में लगे रहते थे। इनको एक फ़ायदा मिला था, देखो जो बाहर वालों ने अब हमारे देश पे आके राज क्यों करा कि हम आपस में ही लड़ते रहते, छोटी छोटी स्टेट आपस में लड़ते रहते थे, वो अपनी पावर इंक्रीज करने के लिए फॉरेनर्स को इन्विटेशन देते थे कि आप हमारे साथ हो जाओ, वो हम, हम इससे जीत जाएँगे। पर उन्हें ये नहीं पता था कि वो अब इनसे जीत जाएँगे, उनसे हारना ही पड़ेगा उन्हें जो फॉरेनर्स आएँगे। On the eve of Alexander invasion के टाइम में POLITICAL CONDITION थी north western part of India की, वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं थी। Lack of political unity and spirit of nationalism तो थी नहीं, ना पॉलिटिकल यूनिटी थी ना नेशनलिज्म की स्पिरिट थी। हर एक रूलर था एरिया का थॉट ऑफ हिम्स, अपने बारे में सोचता था, ना स्मॉल स्टेट, अपनी स्मॉल स्टेट के बारे में सोचता था, and not for the country के बारे में नहीं सोचता। कोई सेंट्रल पॉलिटिकल पावर नहीं थी इंडिया की before the advent of Mauryas के समय तो थी, मौर्यन से पहले कोई central power. The country divided थी, स्मॉल स्टेट में बटी हुई थी। जैसे एक कंट्री है पर वो स्मॉल स्मॉल स्टेट में बटी हुई थी, तो हर राजा अपनी स्टेट के बारे में सोच रहा था, कंट्री के बारे में कोई नहीं सोच रहा था। There were large number of tribal kingdoms थे और Punjab. The resources and means were limited थे। The state were at war with, एक दूसरे से लड़ते रहते थे, ठीक है। देखो अकॉर्डिंग टू एरियन बताते हैं यहाँ, Porus did not enjoy good relation with his nephew. Similarly republics and monarchy state were always oppose to each other, से लड़ते ही रहते थे, ठीक है, ये सारा आ जाएगा। देखो अब ये देखो वेरी इंपॉर्टेंट है, these difference, ये लड़ाइयाँ थी, पिटी क्वाल्सी एंड क्लैशेस इंकरेज कर देते अलेक्जेंडर को टू इन्वेड इंडिया की, इंडिया के अंदर आए। Even some ruler went to the extent invite करते हैं, अम्बी ने इन्वाइट करा है, अम्बी एक रूलर था, आगे हम पढ़ेंगे, उन्होंने अलेक्जेंडर को इन्वाइट करा so that they could cow down their enemies को खत्म करते। They also provide military help भी प्रोवाइड करते हैं। It is misfortune of India that her local rulers हैं इंडिया के, in order to Weaken the power of their neighbour, invited foreign invader time and time. Very important ये पैराग्राफ वेरी इंपॉर्टेंट है यहाँ से लेके यहाँ तक। ये POLITICAL CONDITION भी बता देता है हमारे को पहले क्या थे। देखो अब ये सारा बता देता है हमारे को कि कैसे कैसे अलेक्जेंडर इन्वेजन के टाइम मोनार्की ऐसे रिपब्लिकन स्टेट थी। Indian ruler did not try to gather information और न्यू इन्वेंशन के बारे में पता लग रहा था। अब ये टेरिटरीज की डिफाइन करते हैं कैसे कैसे टेरिटरी बटी हुई थी। द एस्पेशियन टेरिटरी थी जो लाई करती थी rough hilly country north of Kabul river से इनहेबिटेड बाय स्टडी हाईलैंडर्स। ये आप ये रीडिंग कर लेना, इसमें सारा टेक्निकली चीज़ें हैं कि किंगडम ऑफ अशकरा था वो हज़ारा डिस्ट्रिक्ट का था, किंगडम ऑफ अभी अभी सारा सिचुएटेड हिल्स ऑफ हज़ारा, ये सारा उसे डिफाइन कर रहे हैं। ठीक है, ये सारे किंगडम हो जाएँगे। Pushkaravati kingdom of Takshashila, kingdom of Porus, Porus का किंगडम था, बस ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। Lie between Jhelum and Chenab comprising the modern district of Jhelum, Gujrat and Shahpur. Kingdom of Chhota Porus, river Chenab से रिवर रावी तक था ये। किंगडम ऑफ सौभूति, ये सारे किंगडम्स आ जाएँगे। ठीक है, ये आ गया ना, देखो ये आ गया ना, अम्बी जो था किंग ऑफ तक्षशिला का था, उसकी लड़ाई किससे थी? पोरस के साथ थी। अभी सार्वदा एनिमी वो कुरुदक्ष है, जो हमने ऊपर ये टेरिटरीज देखी अभी। These internal dissents among the petty state made the task of invader को इजी कर देते हैं उनका task and could be assured welcome at least from some of them. Welcome भी कर रहे हैं, जैसे तक्षशिला का राजा अम्बी ने welcome करा है अलेक्जेंडर को कि पोरस को वो हरा दे, ये welcome करें वो तो वो तो खुशी होएगा, अपनी आएगा वो शक्ति प्रदर्शन ही करेगा अपना, और उनके बाद इनसे उन्हीं की स्टेट भी वो छीन लेगा। The state of north west India before in, ये इस लड़ाई थी इनकी। अब कैसे कि account of Alexander invasion of the Punjab में, पंजाब में क्या इसका अलेक्जेंडर इन्वेजन हुआ है। अलेक्जेंडर कौन था? ग्रेट किंग ऑफ मैकेडोनिया था एंड मास्टर ऑफ ग्रीस था। Had conquer within a period of four years में, मतलब कि ये वेरी इंपॉर्टेंट, फोर ईयर्स में उसने ये सारी चीज़ें जीत ली थी। इन 327 बीसी में the peace of Punjab was rudely disturb when this young conqueror था क्रॉस द हिंदू कुश की पहाड़ियाँ क्रॉस कर लेता है अपनी एक, एक लाख बीस हजार सोल्जर के साथ in pursuit of scheme of conquer कर लेगा इंडिया को। ये ही met for the first time with opposition of Hindu tribe, इनके साथ इसकी लड़ाई होती है। सबसे पहली लड़ाई किसके साथ होती है? अलेक्जेंडर की इसके साथ होती है, एस्कोनर्शिया ट्राइब के साथ होती है, middle of Swat valley. The first tribe offer tough resistance देते हैं ग्रीक्स को, बट वह डिफीट हार जाते हैं इनसे। Chief was killed by chance arrow से ये मर जाता है, इसका जो चीफ होता है। पहले लड़ाई Ascanius, sorry for the pronunciation अगर गलत होगी होगी। तो इनके साथ इसकी सबसे पहले लड़ाई होती है अलेक्जेंडर की, जब वो इंडिया को जीतने की कोशिश करता आता है। फिर आता अब एंड हो जाता है जब the armies of 327 BC की जो आर्मीज थे अलेक्जेंडर की वो रीच प्लेन ऑफ पेशावर के प्लेन पे पहुँच जाते हैं खाइबर पास के द्वारा। खाइबर पास जो है हमारा वो सबसे ज़्यादा फर्टाइल और फ्लरिश पास को माना गया है। सारे जो इन्वेडर्स हैं जो भी बाहर से आए हैं वो उन्होंने इसी पास को चुना है। The invading armies overthrow the raja of kingdom with little opposition. Alexander then reduce many tribes living in the territory language, मतलब कि सारे जीतते चला जाता है। अब अलेक्जेंडर डिफीट कर देता है राजा अम्बी को of Takshashila. Early in two three twenty six Alexander cross कर लिया रिवर इंडस को बाय ब्रिज ऑफ बोट्स, ये इंपॉर्टेंट है। Some 16 mile Attock, the invader was welcomed by many local chiefs, including King Ambi. भी देखो इन्होंने इनवाइट करा। Ambi was a sworn enemy और पावरफुल नेबर, पोरस का एनिमी था। He instigated Alexander to invade Porus. वो बार बार अलेक्जेंडर को बोलता गया कि तुम पोरस को ऊपर हमला करो and help him with man and money, और उसकी मदद भी करी थी। पोरस पे हमला कराने के लिए राजा अम्बी ने अलेक्जेंडर की मदद भी करी थी विद मनी एंड मैन, उसे सोल्जर भी प्रोवाइड करते, पैसे भी दिए थे। इससे अलेक्जेंडर ने अपनी आर्मी को रिफ्रेश कर लिया तक्षशिला में for about a month and sent a message to Porus to submit. Porus को मैसेज भेजता है कि युद्ध के लिए तैयार रहो। But the proud and brave prince Porus flatly refuse to surrender and sent the reply he would meet him in the battlefield. वो बैटल करेगा उससे। He bar the passage of the Jhelum with his troop and prepare to fight with his honour, for his honour and his country के लिए लड़ता है, पोरस लड़ता है। अब द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया ये बैटल विद पोरस 326 बीसी में जो लड़ाई होती है। वो झेलम के वहाँ पहुँच जाते हैं बैंक के ऊपर, on the opposite bank, opposite bank के वहाँ पहुँच के। अब बताया गया कि बैटल विद पोरस जो हुई थी उसका क्या इंसिडेंट था। अलेक्जेंडर की जो फोर्सेस थी तक्षशिला के कंटिजेंट में रीच पहुँच गई थी, वो बैंक्स ऑफ झेलम के बैंक पे पहुँच गई थी। On the opposite bank of river stood in camp Porus ready to meet था अलेक्जेंडर के साथ। फॉर सेवरल डेज तक द टू आर्मीज एक दूसरे को देखती रही अदर मूवमेंट्स को, and it was not possible for Alexander to cross the river which was in flood में थी Jhelum river. At long last Alexander secretly move करता है इसकी आर्मी को एक दिन रात को about 16 miles up the course of the river and crossed it in the boats under the cover of darkness. अंधेरे में छुप के फटाफट वो क्रॉस कर जाते हैं। जो पोरस था इस चीज़ से अनअवेयर रहता है अलेक्जेंडर के इस मूवमेंट से, which he defeated too late. He sent a small force under the under his son to hinder landing of Greek army but was beaten back.
वो पोरस अपना सन भेजता है। Porus then advance with the bulk of his army and fought a battle against Alexander से लड़ता है एट द खरी प्लेन पे लड़ता है, ये इंपॉर्टेंट है। Marked by the villages of Savral and Pakral. Porus put up a heroic resistance देता है बट वह डिफीट, अगर वो इस यहाँ से डिफीट हो जाता है वो अलेक्जेंडर से पोरस। एंड इस आर्मी और कम्प्लीटली एनिहिलेटेड हो जाती है। The losses of Indian army are estimated पंद्रह हज़ार किल्ड होते हैं इसमें। Two of son of Porus के दो बच्चे भी किल हो जाते हैं, लड़के भी किल हो जाते हैं उसके सन। एंड नाइन थाउजेंड जो होते हैं टेकन प्रिजनर बना लिए जाते हैं। Whereas Greek losses for about एक हज़ार, उसमें ग्रीक के सिर्फ एक हज़ार ही किल्ड होते हैं। पोरस फोर्ट वैलिएंटली लड़ता है to the last and receive nine wounds उसके शरीर पे होते हैं before he was taken prisoner. जब उसे कैदी बनाने से पहले उस पर नौ जख्म करते हैं उस पर। बट the majestic personality जो थी पोरस की, डिग्निफाइड बेयरिंग थी एंड ट्रूली रॉयल स्पिरिट थी ऑफ his captive king की, move the heart of Alexander. He treated the proud captive as a king in response to his wishes. He not only reinstate Porus in his kingdom but also made him his ally. वो पोरस को इन सब चीज़ों को देख के अलेक्जेंडर की ये राजा असली राजा है, तो वो पोरस को अपना फ्रेंड बना लेता है बाद में। अब देखो क्या कारण थे पोरस के हारने के अलेक्जेंडर। The first place most important cause था जो डिफीट होने का पोरस का was that there lack of unity थी अमंग द इंडियन प्रिंसेस में। जो इंडिया के प्रिंसेस थे स्मॉल स्मॉल स्टेट के थे, वो आपस में ही लड़, लड़े जा रहे थे, एक दूसरे से ही लड़े जा रहे थे, यूनिटी नहीं थी। The country divided into small large number of independent mutually warring state में थी, एक दूसरे म्यूचुअल जेलेसी थी, जैसे कि between Ambi and Porus made कर दिया था task of Alexander very easy. ठीक है, सेकंड क्या था, जो पोरस था कमिटेड द मिस्टेक। सेकंड चीज क्या आ जाएगी, पोरस ने क्या कमिट करी थी, mistake of allowing the enemy to take the offensive. His army was taken up by surprise as he had no knowledge. Alexander ने रात को बोट्स में फटाफट निकाल दिया था ना अपनी आर्मी को, तो उसे नॉलेज ही नहीं थी इस चीज़। थर्डली क्या आ जाता है, जो सुपीरियर जनरलशिप ऑफ अलेक्जेंडर की सुपीरियर जनरलशिप थी विद सुपीरियर डिसिप्लिन था उसका। फोर्थली जो एलिफेंट्स थे जिन पे पोरस मेनली रिलाइड था, prove to be source of weakness बन गए उसके। Lastly the slippery state of ground prevented infantry of Porus. जो इन्फेंट्री कौन होती है, जो ग्राउंड पे खड़े होकर लड़ते हैं, वो भी जो स्लिप था, जो ग्राउंड था स्लिपरी था, state of ground पर infantry of Porus from making full use of away their formidable bows, मतलब कि वो भी अच्छी तरह नहीं कर पाए अपना लड़ाई। In order to come commemorate his victory से Alexander is said to have built two cities बनाई है, one on the battle field which is name Nike. दो सिटीज बनाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, कौन सी है, क्वेश्चन आता ही आता है हमेशा। Nike and the other Bucephala dedicated to the memory of the famous horse. अपनी हॉर्स की मेमोरी में वो कौन सी बनाता है, वो बनाता है बॉकीफेला सिटी बनाता है, और बैटल फील्ड पे वो निकाय सिटी बनाता है, ही निकाय। ठीक है, ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है।
अब है Alexander further march into Punjab में वो आगे बढ़े जाता after resisting his army for some days, उसकी आर्मी रिसिस्ट करने से अलेक्जेंडर कंटिन्यू होता था अपने मार्च पंजाब में आगे बढ़ता जा रहा था। He invaded the territory of tribe का ग्लॉसी ट्राइब को कॉन्कर कर लेता है, थर्टी सेवन सिटीज़ को। Thereafter he cross the river Chenab के रिवर क्रॉस कर डिफीटेड काशी कनिष्ठ द यंगर पोरस, छोटा पोरस को भी हरा देता है and handed over his territory to the elder Porus को दे देता है, leaving a small body of Greek troop under trusty general to keep the territory safe. आगे देखो अभी बढ़े जा रहा है अलेक्जेंडर, चेनाब नदी को क्रॉस करा उसने, अब रवि को कर लेता है और आगे क्रॉस करे जा रहा है, ठीक है। अब देखो क्या होता है, अब अब वो ब्यास नदी पर आकर रुक जाता है। क्यों? देखो अब यहाँ से वो वापस मुड़ जाता है। देखो क्या होता है, Alexander now march to the banks of river Beas. He wanted to move still further, वो आगे बढ़ना चाहता है। He had heard of the great riches of the empire of Magadh, वो आगे बढ़ना चाहता है। Which he long to conquer, अभी वो जीतना चाहता है मगध को, बट जो उसके ट्रूप्स होते हैं वो आगे बढ़ने से मना कर देते हैं, जो उसके सिपाही होते हैं। क्यों मना कर? Worn out with years of hard campaigning, remaining away from their homes for ten long year, they were tired, वो थक चुके थे फाइटिंग एंड विक्ट्री से। They had heard about the formidable power of Magadh की उन्होंने पावर के बारे में भी सुना था, एंड डिफिकल्ट हो रहा था उन्हें very broad and deep rivers को, वो ब्यास रिवर्स को क्रॉस करते उन्हें डिफिकल्टी होती, उसकी आर्मी ने रिफ्यूज़ कर दिया था। ग्रीक राइटर टेलस जैसे मतलब now began to lose heart when they saw the king raising up without end toils up toils and dangers upon dangers. मतलब वो कह रही है तो लड़े जा रहा है, जीते जा रहा है, और वो दस साल हो गए वो ना अपनी फैमिली से मिले हैं, किसी से नहीं मिले, और उन्हें वो वहीं रुक गए बस, ठीक है। All this factor sank their spirit and refuse to step further, उन्होंने मना कर दिया कि अब हम नहीं आगे बढ़ेंगे, तो इसलिए अलेक्जेंडर वहीं रुक जाता है। अब उसके बाद वो क्या था, he had erected to mark the farthest limit of advance, he had erected twelve huge altars of stone on the northern side of river Beas. वहाँ रिवर ब्यास भी, भी फ्लड आ रखी थी हैवी, तो रिवर ब्यास भी रोक देती है, उसके ट्रूप्स भी रोक देते, आर्मी भी मना कर देती हम नहीं आगे बढ़ेंगे। अब है रिट्रीट जुलाई 326 बीसी में वो वापस मुड़ जाते हैं। Alexander began his retreat in the month of July 326, arriving at the Hyderjhelum. He made arrangement for permanently securing his conquest. He brought about reconciliation between Ambi and Porus में भी उसने रिकॉन्सिलेशन कराया, उनका समझौता। He appointed Porus to be the king of conquered territory between Jhelum and Ravi, while the territories between Indus and Jhelum were given to Ambi को दे दी। इनके इनके अंदर समझौते करा रहा था वो जाते हुए। The king of Abhisar Abhisara was rule in Kashmir and Orissa Hazara. देखो यहाँ अब है कि suppression of Malwas and Kurukshetra tribes का भी सप्रेशन होता है।
ये सारा आ जाएगा। सप्रेशन इन सिंध ट्राइबल्स का भी सप्रेशन होता है। फिर अलेक्जेंडर का final preparation of retreat from India and his death हो जाती है कि अब वो फाइनली जा रहा है इंडिया से और उसकी उसके डेथ हो जाती है। He sent a part of his army under his admiral Nearchus to sail along the sea coast and he himself led another part to march through Makran back to Persia by the land route से वो जा रहा था। After enduring great hardship two division of दो दो भागों में अपनी आर्मी को बांट देता है, वो लैंड रूट से जा रहा है। देखो ना, completed their task and reach Susa in Persia in May 324 BC में जाता है वो। From there Alexander proceeded to a Babylon की तरफ बढ़ रहा है। इन 323 बीसी में the great conqueror died at Babylon at the young age और 33 साल की उम्र में वो मर जाता है। 20 साल की उम्र वो राजा बना था अपने फादर की डेथ के, और 33 साल की उम्र में वो मर जाता है 323 बीसी में। ठीक है, अब पंजाब का अलेक्जेंडर के बाद क्या सिचुएशन थी। Before leaving the Punjab Alexander had placed the region around the confluence of Punjab river under Philips. The territories further north of the Punjab were to be governed by Ambi and the Punjab division from Jhelum, Jhelum to Beas were placed under Porus. इन दोनों का रोल बहुत प्ले रोल इम्पोर्टेंट है। Besides, strong Greek garrison station in this towns and city were placed at the service of these governors. आ गया, मतलब ये सारा बता दिया गया। Within 3 months Philip were murdered by his soldier के साथ। The Indian satraps asserted their independent. All the officer appointed, जो अलेक्जेंडर ने officer appointed were driven away and his garrison destroy होते हैं। मतलब कि वो कैसे कैसे अब जो अलेक्जेंडर अपनी चीज़ें यहाँ छोड़ के गया है, कैसे वो कैसे ख़त्म हो रही है ये भी बता रहे हैं इस बारे में, और कैसे पंजाब को रूल कर रहे हैं अब राजा। दैट साइड ये हमने आज चैप्टर कंप्लीट कर लिया, chapter 9 which is the political condition on the eve of Alexander invasion की क्या POLITICAL CONDITION थी। We completed our chapter 9। Thank you very much.